Hello students, good morning. आज इस वीडियो में हम सामाजिक अध्ययन के पाठ आठ के जो अभ्यास प्रश्न हैं उनको सॉल्व करेंगे। ठीक है बच्चों, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न दिया हुआ है, सही विकल्प पर सही का चिन्ह लगाइए। बच्चों यहाँ पर हमको तीन ऑप्शन मिलेंगे, जो सही होगा उसके आगे हम सही का चिन्ह लगा देंगे। पहला प्रश्न है, बच्चे पढ़ने के लिए कहाँ जाते हैं? नंबर एक विद्यालय, नंबर दो डाकघर, नंबर तीन इनमें से कोई नहीं। तो बच्चे कहाँ पर जाते हैं पढ़ने के लिए बच्चों? विद्यालय में। तो जो पहले नंबर का ऑप्शन है वो सही हो जाएगा, उसके आगे हम राइट का चिन्ह लगा देंगे। अगला है प्रश्न नंबर दो, विद्यालय में विभिन्न विषयों के साथ साथ और क्या सिखाया जाता है? नंबर एक अच्छा आचरण, नंबर दो टीवी देखना, नंबर तीन सोना। तो विद्यालय में विभिन्न विषयों के साथ साथ अच्छा आचरण सिखाया जाता है। ठीक है, तो जो पहले नंबर का ऑप्शन है वो सही हो जाएगा, उसके आगे हम राइट का निशान लगा देंगे। तीसरा प्रश्न है, शहरों में अधिकांश विद्यालय कैसे बने होते हैं? नंबर एक बड़े, नंबर दो बहुमंजिला। बहुमंजिला का अर्थ होता है बच्चों एक से अधिक मंजिल। ठीक है, तो जो शहर होते हैं उनमें अधिकांश विद्यालय कैसे होते हैं? बड़े तथा बहुमंजिला। तो जो इसका ऑप्शन होगा वो सही क्या हो जाएगा? तीसरे नंबर पर दोनों। ठीक है, उसके आगे हम राइट का चिन्ह लगा देंगे। अगला है, विद्यालय में छात्रों के लिए निर्धारित विशेष वस्त्रों को क्या कहते हैं? नंबर एक यूनिफॉर्म, नंबर दो पोशाक, नंबर तीन इनमें से कोई नहीं। तो विद्यालय में छात्रों के लिए निर्धारित विशेष वस्त्रों को क्या कहते हैं बच्चों? यूनिफॉर्म। तो जो पहले नंबर का ऑप्शन है वो सही हो जाएगा। ठीक है, आगे दिया हुआ है प्रश्न नंबर खा, सही शब्दों को छांटकर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। इसमें पहला प्रश्न है बच्चों, विद्यालय ज्ञान का पवित्र स्थान है। विद्यालय किसका पवित्र स्थान है बच्चों? ज्ञान का। तो पहले खाली स्थान में क्या भर देंगे हम? ज्ञान। दूसरा है, हिंदी माध्यम वाले विद्यालय में अंग्रेजी छोड़कर सभी विषय हिंदी में पढ़ाए जाते हैं। तो जो दूसरा प्रश्न है बच्चों, उसके पहले खाली स्थान में हिंदी और दूसरे में अंग्रेजी। ठीक है, तीसरा है, शहरों के विद्यालयों में बच्चों की उत्तम शिक्षा के लिए आवश्यक सभी साधन उपलब्ध होते हैं। तो तीसरे खाली स्थान में क्या भर देंगे बच्चों? उत्तम। ठीक है, आगे है, विद्यालय में एक प्रधानाध्यापक भी होते हैं। तो चौथे खाली स्थान में क्या आ जाएगा बच्चों? प्रधानाध्यापक।
आगे है प्रश्न नंबर गा, सही कथन के लिए सही का तथा गलत कथन के लिए गलत का चिन्ह लगाइए। पहला प्रश्न है इसमें बच्चों, विद्यालय खेल का पवित्र स्थान है, तो इसके आगे हम क्रॉस का चिन्ह लगाएंगे, ठीक है। विद्यालय शिक्षा का पवित्र केंद्र है, ठीक है। दूसरा है, शहरों के विद्यालयों में खेलने कूदने के सभी साधन उपलब्ध होते हैं। तो बच्चों ये भी बिल्कुल सही है, इसके आगे भी हम राइट का चिन्ह लगा देंगे। आगे है तीसरे नंबर पर, विद्यालय में छात्र रंग बिरंगे वस्त्र पहनकर जाते हैं। तो बच्चों इसके आगे भी हम क्रॉस का चिन्ह लगाएंगे, क्योंकि विद्यालय में बच्चे रंग बिरंगे वस्त्र नहीं, एक विशेष प्रकार की यूनिफॉर्म पहनकर जाते हैं। अगला है, अध्यापक हमें शिष्टाचार संबंधी बातें भी, बातों की भी शिक्षा देते हैं। तो ये सही है बच्चों, इसके आगे हम सही का चिन्ह लगाएंगे। अगला है पांचवें नंबर पर, हमें विद्यालय को स्वच्छ रखना चाहिए। तो बच्चों ये भी बिल्कुल सही है, इसके आगे भी हम राइट का निशान लगा देंगे। आगे है घ नंबर पर, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो इसमें पहला प्रश्न है बच्चों, विद्यालय शब्द का क्या अर्थ है? तो इसका उत्तर होगा, विद्यालय शब्द का अर्थ है विद्या का घर। विद्यालय का क्या अर्थ है बच्चों? विद्या का घर। दूसरा प्रश्न है, विद्यालय में हमें क्या सिखाया जाता है? तो इसका उत्तर होगा बच्चों, विद्यालय में हमें विभिन्न विषयों के साथ साथ अच्छा आचरण करना सिखाया जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर तीन, शहरों के विद्यालय कैसे होते हैं? तो इसका उत्तर होगा बच्चों, शहरों के विद्यालय बहुत बड़े तथा बहुमंजिला होते हैं। अगला है चौथे नंबर का प्रश्न, विद्यालय के प्रति आपका क्या कर्तव्य है? तो इसका उत्तर होगा बच्चों, विद्यालय को स्वच्छ व साफ रखना हमारा कर्तव्य है। ठीक है बच्चों, इसी के साथ हमारा जो पार्ट आठ था वो पूरा होता है। नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट पार्ट के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।